Hello everyone, tastykitchenking में आपका स्वागत है। तो मैं यहाँ पे करेले का सब्ज़ी बना रही हूँ। तो पहले इसको करेले को अच्छे से वॉश कर लें और इसे कपड़े से अच्छे से पोंछ कर सुखा लें। उसके बाद यहाँ पे मैं कट कर ली हूँ। ज़्यादा इसे मोटा मोटा नहीं काटेंगे, मीडियम साइज़ का ही काटेंगे। उसके बाद इसमें मैं पानी डाल दी हूँ। पानी डालने के बाद इसमें मैं नमक डाली हूँ और यहाँ पे मैं हल्दी डाली हूँ कलर के लिए, क्योंकि ये काला ना हो। हल्दी डालने से जब सब्ज़ी हम बनाते हैं तो उसमें कलर अच्छा आता है देखने में। तो यहाँ पे मैं नमक डाल दी हूँ। नमक डालने से थोड़ा सा जो इसको कड़वापन रहता है वो कम जाता है फ्रेंड्स। तो मैं यहाँ पे डाल करके कुछ देर के लिए इसे छोड़ दी हूँ, हाफ एंड आवर के लिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए हम सारे पानी को निचोड़ करके यहाँ पे मैं besan डाली हूँ। इस तरह से मैं to to three table spoon यहाँ पे मैं besan डाली हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं कश्मीरी मिर्च डाली हूँ कलर के लिए। तो कश्मीरी मिर्च यहाँ पे डालने के बाद यहाँ पे jeera powder, coriander powder, जो आपके किचन के मसाले हैं वही मसाले को यहाँ पे ऐड करना है। तो इस तरह से हम मसाले को सारे को इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको कोट कर लेंगे, बना लेंगे। यहाँ पे मैं थोड़ा सा oil इसमें डाली हूँ, मिक्स कर मिक्स की हूँ। मिक्स करके इसे कुछ देर के लिए ढक देंगे मिला करके यहाँ पे। अब यहाँ पे हम अच्छे से मिक्स होने के बाद इसे हम ढक करके छोड़ देंगे, अच्छे से मसाला कोट हो जाए। यहाँ पे हम अच्छे से कढ़ाई को गरम कर लेंगे। छोटे छोटे फॉलो अप करेंगे टिप्स को तो यहाँ पे आपको सब्ज़ी अच्छा बनेगा। तो तेल अच्छा सा गरम हो जाए तो आपको कढ़ाई में चिपकने का डर नहीं रहेगा। तो इस चीज़ को आप ध्यान दें। और हाँ, अगर मेरी वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे और मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर वीडियो पसंद ना आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं जीरा डाल दी हूँ। जीरा डालने के बाद यहाँ पे हम mangrayla और ajwayan इसमें डाले हैं, क्योंकि ये डालने से आपका सब्ज़ी का टेस्ट बढ़ जाएगा और कड़वापन कम हो जाएगा। ये karela का जब भी सब्ज़ी बनाए तो इसको ज़रूर डालें। यहाँ पे मैं वन एंड वन चम्मच यहाँ छोटा स्मॉल साइज़ का है, उससे मैं यहाँ पे डाली हूँ hing. ये दरदरा पाउडर है जो कोरिएंडर है और जीरा है और सौंफ है, इन सबको मैं पहले ही कूट ली थी दरदरा। यहाँ पे मैं onion को कट कर ली हूँ, चॉप बारीक कट कर ली हूँ, क्योंकि भूनने में ये अच्छा सा जल्दी से भून जाएगा। तो इसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, भून लेंगे इसको हम। इसे ढक ढक करके चलाते रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं। उसके बाद यहाँ पे मैं करेले को ऐड कर दी हूँ, क्योंकि करेले में सारा मसाला उसमें डाला हुआ था, तो यहाँ पे कुछ डालने का ज़रूरत नहीं है। अब इसे हम ढक ढक करके अच्छे से हम पकाएंगे।
जब मेरा अच्छे से karela पक जाए तब इसमें हम नमक को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम ढक दिए हैं। उसके बाद मेरा यहाँ पे 10 मिनट के बाद karela अच्छे से भून गया था और इस तरह से सब्जी बन करके यहाँ पे तैयार हुआ है। मैं वीडियो को बहुत छोटा-छोटा बनाई हूँ, ज़्यादा आपको नहीं बनाई हूँ। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा भी कड़वा नहीं लगेगा। karela तो कड़वा लगता है बट यहाँ पे थोड़ा कम लगेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। जो ना खाते होंगे उनको भी पसंद आएगा फ्रेंड्स। तो आप इस तरह से karela को बना सकते हैं। और इसमें मैं अमचूर पाउडर भी मिलाई हूँ। उसी समय जब कट की थी इसमें मसाले को ऐड की।